दूसरों नमस्कार मेरा नाम बिजी अंदराना है और आप परवजन का डिजिटल प्लेट्फूम देख रहें च्छात्रों की विभिन समाश्याओं को लिकर आज हम फिर यूके ट्रिपलस सी पहुंचें मारतुलयज्य मारत साथ जुडे हैं आप लाइब कमेंट और सेयर करते रहेंगा अपनी समश्याइं बताते रहेंगा क्या किश समय पहले जो हमने पोस्ट आले थी काफी चात्रों की बहुत सारी समस्या आई थी एक सर के सामने रखेंगे सर स्वागयत आरे इस प्रोग्राम मे शुरू कर दिया है और अपने समबाद में डाल दिया है वे अपने काड को डांडोड कर सकते हैं जो बात कहे जा रहे थी कि यौर जु रिरिशी केस में और जो हरदवार में जो बात कही जा रहे सब्सक्राइब किया था तो यह ताहिए हुआ कि उनके इसाब से क्योंकि नैच्रली में अलब हरिद्वार में नहीं हो सकता काउड रहेगा भीड रहेगी लोगों को दिक्कते होंगी इस केस में भी बहुत प्रेशर रहेगा तो इसके लिए वह दोनुं सेंटर के जो लोग है देरादून के तो पहले देरादून डिस्टिक ने शिफ्ट कर दिया लेकिन हरिद्वार को हम लोगोंने हरिद्वार उदम सीनगर और पौरी में शिफ्ट करने की कोशिज की है और नौ तारिकों एकजाम अपने समय से होगा इस बहुत सारी परिक्षे हैं जहां जो है वेटिंग का लोग अभिहरती इंतजार कर रहे हैं तो आप क्या कहिंगे इन वेटिंग कब तक जारी होंगे विविविव आगोंगे वेटिंग लिस्ट के वेटिंग जो हमारे यहां में लूप से एक तो बन आरक्सी का है उसका एक हमारे पास लंबी था जिसको हम लोग कोसिज करेंगे आज कल में उसका रिकमेंडेशन हम फोरेज डेपार्टमेंट को भीज दें दूसरा अल्टी का था जिसमें तीन क्वेश्चन चैलेंज हुए थे कोड में जिसमें एक इसमें हमारी एक मिटिंग तीस तारीक होगी कि एक आज मिटिंग है हमारी और उसके बाद दोनों का एक्सपर्ट की रिपोर्ट की अधार पे हमें रिपोर्ट को समीट करके उसको हम कोशिज करेंगे अगले सब्ता करीब तेरह चोध तारिक तक उस पर भी हम फाइनल निर्ने ले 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 और लेंगे भी हम लोग नि जो है नेंस ग्यूदय कर्विया तो है जो अपनी अमश्याय रखना चाहते है उनन चांते है इक एक कर्का sवाल आम लहेंगे और आप कमेंट्स जरूर केज़ेगा सियर जरूर केज़ेगा और बताइगा कि जो है जो आपकी समश्याय है क्या-kiा-क्या-क्ư. विभाक के यह है कि हम लोग जुलाए के बाद कोई भी पुराना चीज पेंडिंग ना रखें, पोसिस करूँगा में नौ तारिक के बाद जितने भी पेंडिंग हमारे पास हैं, उन सब का निप्टारा हो जाए। करने सब्सक्राइक की नियुक्ती भी पहुँ जादे समयनी लगेगा, क्योंकि 189 उसमें हर कंडियर का अपने अपने चोईस थी, कहां मैं जाओं, कहां मैं न जाओं, मैरिट के हिसाब से उनका अमंटन था, एक अमंटन हमने पहले किया था, उसमें कुछ तुरुटियां रह और उसको हम नहीं सरे से कर रहे हैं, और नेक्स्ट वीक में उसका रिजल चला जाएगा, अब पुलिस भरती में भी वेटिंग की बातें कही जा रही है, तो क्या वेटिंग लिस्ट लगाई जाएगी या इस प्रकार का कोई पटकता, पुलिस की भरती हमारे पास केवाल है पुलिस की है रेडियो वाली, उसके अला कोई लंबीत नहीं हमारे पास, और उसकी वी रिजल्ट हम लोग अभी बहुत जल्दी सुरू करेंगे, अधिकांसर जो मेसेज आ रहे हैं, कनिस साय को लेकर चातर बहुत परिसाने हैं, 746 पो लेकर अभी भी चातर बहुत परिसान एक सो नवाची उसमें चोईस थी लोग के पास, डिपार्टमेंट की कौन कहां जाना चाहता है, तो मेरिट के हिसाब से उनका आमंटन करना बहुत बड़ा काम है, इसमें सुरू कि दो दिन हम लोगों ने आफलाइन की कोईस की, उसके बाद हम लोगों ने कहां कि ऑनलाइन भी दे सकते हैं, बहुत समय लग रहा था उसमें, तो उसमें फर्स फेस के आमंटन में हो सकता है, मैरिट के हिसाब से कुछी को अपना चोईस करना मिला हो, तो उसको हम दुबारा रिव्यू कर रहे हैं, कि उसमें दुबारा डीवी भी हुई थी करीब 30-35 लड़कों की, औ और अब हम कोसिज यह करने हैं, कि फूल प्रूफ उनके चॉइस के साब से, उनके ऑप्सन के साब से, मेरिट के साब से, उनकाम अंडन हो, नेक्स विक तक रिजल निकाल देंगा उसका, सर्, आईटिया अनुदिशक्य भरती के बारे में बात करेंगे, आईटिया अनुदि तेन साल का था, यदो साल का था, वे सही साब साब साय है या नहीं, रूम उसका वह बेज चुके हैं, जैसे उनका रिजल निकलता है, पर आती हमें आख्या, उसके बार निकाल देंगा उसको भी, तो रिजल हमारा तयार है सर्ड औ किया इसमें भी कुछ कुछ जो श्याटिविकेशन रुष कम अनल के लिए हम जिसने व्हाईसू किया उनको बेढ़ जाया है एक जो हैं एक अभ्यट्ती कूच रहे हैं है, कि सर VPDO और VPDO की जो हाई को widely 하 citables क्लोबा है, उसे क्या पड़नाम नेकला है? MPD, Honor को हाई क्लोब मैं Anda क 나올 नो नि आ搟ें सब्सक्रा एसा कोई थो नहीं कि handler nSeo कहने तो ऐसा तो कुछ भी नहीं है उसमें ऐसा कोई कोड ने डिरेक्शन दिया हो ऐसा भी नहीं है उसमें कोड का ये था कि उसमें दो लोगों ने साधिक ये दिया था कि मैं मेरी मदर एक्सपार होगी दिया पांच में लेट हुआ तो मुझे बैठने दिया जाए क्योंकि मैंने पहले एकजाम में नहीं बैठा वो एक वोट का था उसमादिस उसमें पांच तारीकों भी जो भी अगली डेट होगी उसमें चर्चा करेंगी सर एक अर्विन बढ़ोने जी कोच रहे हैं कि सायग किर्शियादिकारी जो भरती परिक्षा है कि डेट कप जा रही होगी और इसके फॉर्म दो साल पहले बढ़ होगे थे नियुक्त के तो दैखेंगे उसमें तवड़ा भी बात था कॉंकि इस लोगों कि तुट yhte कर लिदी का कर लिया लेकिन किछे अपर नहीं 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 बमात्ते है पिर रेसम में प्रॉब्लम नहीं थी तो वो उस पर चल ला हो भी हम लोग इसी महने उसको ख़तम कर देंगा जो भी काम कर रहे हैं सर विकी चोहन जी कह रहे हैं कि सर वन आर अक्सी के 93 पदों पर वेटिंग कब तक आएगी हम लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं नहीं हमारे एसाब से कि 54 या 55 पद होने चीए थे उसको हम लोग तैयार कर रहे हैं और हमारी कोसिस है कि आज अकल में निकल जा रहे हैं सर अन्य मुद्वर भी बात करते हैं सर आप नौतारी को जो भरती परक्षय होगी उसमें पारदरसिता की बात करते हैं इसमें लड़के भी संख्या भी जादे होगी इसमें सबसे बड़ी चीजा है कि बायो मैंट्री करा लें जैमर लगा लएं फ्रिस्किंग चेकिंग ठीक से हो कोचिंग सेंट्रों का वेरिफिकेशन हो परिक्षा के दिन आने जाने वाले बाहनूं की चेकिंग हो होटल ढ़ाबूं की चेकिंग हो तो उससे क्या होता है कि कोई बदमासी करना भी चाहाएं तो नहीं कर पाएगा हमें जितना प्रोएक्टिव होकर के कारवाई करेगे डिस्टिक अद्मिनिस्टेशन पुलिस अद्मिनिस्टेशन उतना ही हमको असान होगा हमारी कोशिच होगी कि हम समय से पेपर उनके पास पहुंच जाएं हमारे लोग समय से वहाँ पहुंच जाएं जो भी छोटी मोठी क्वेरीज है उनको हम पूरा करें और समय से हमारा एड्मिट कार्ट जारी हो जाए यह हमारी कोशिच होगी और पूरी पारदिश्टा के साथ इक्जान करने का प्रियास कोशिच जिसमें डिस्टिक अड्मिटिरेशन का इस्पेशली डिश्टिक मजिस्ट्रेट और स्सेश्पीज का वहत्तर पूर्ण होगा इसमें उनसे हम मिटिंग कर चूक है उसे मैं परते इक जिले में जाके मिटिंग कर चुका हूं अब प्रतेख जिला जाने के बजाए मैं टेलीफोन से प्रतेख DM SSP से बात करूँगा इस एक्जाम की सम्मेदन सीलता को देखते भी उनसे बात करूँगा और आज एक चिठी भी सब को हम जारी कर रहे हैं परसनली मैं खुद बेजूँगा उस चिठी को ताकि हर आदमी इस एक्जाम के प्रतेख सम्मेदन सील हो करके पारदर्शता के साथ अच्छे कोडिनेशन साथ एक्जाम हो यह हमारा प्रियास होगा मनीज टमटाजी पोंच रहे हैं कि हमारा सेंटर रुदरप्याग से देहरादून क्यों डाला गया कि पहारों में जो है इस परकार सेंटर क्या क्या विए समय रही दो करते हैं और लड़की मेरे पास लिए कि साथ यह तो यह पॉसीjskल रही है एप चिनता नहीं को देखिए संटर कहीं हो सकता है अब कभी आप देखे निटीट के एक्जाम हम बमतानिнегоसे कहां से कहां पहुंच जाते हैं अब लोग, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, लेंड एम चेक कर रहे हो सकता है कि महां उतनी जगह नहों, लड़के जादे हो, सेंटर जादे हो, उसकी कैपेस्ट्री कम हो, ये भी कारण हो सकता है, लेकिन कहीं भी एक्जाम हो, एक्जाम देना चाहिए लोगों किया भी सुरू, हम इस सनातक स्तरी एक्जाम हो जाता है, और पराने पेंडिंग जो बरती हैं, जो जिनके रिजल निकालने हैं, हम लोगों को वेटिंग लिज निकालनी है, उसको निकालने के बाद एक अगस से कोशिस करेंगे, कि जो हमारे पास नए अध्याचन है, उस प इस केस से बड़े अराम से आ सकते हैं, आपके पास बाया पौरी आ सकते हैं, कई रास्ते आने के लिए ऐसा नहीं है, अगर दिहारा, दिवार होता तब मैं समझ सकता था, अधर्वाइस हर आदी पहुंच जाएंगे, कामवड का कोई प्रेशर दस से पहले नहीं होगा। हमारी सबसे बड़ी समस्या है 149, 189, 189 को लोगों को मैरिट के हिसाब से देने में थोड़ा समय लग रहा हमें, और हमारी कोशिस है कि अगले हपते इसका रजल निकल जाए, कोशिस हमारी हो कि इसी हपते निकले बहुत अच्छा है, यह तो अगले हपते निकालेंगे, नि निकालना ही तो हाई है हमें, त्योंकि पहले वाले 24 के हिसाब से थोड़ी सी लोग को अब्जिक्सन था, तो उसको ठीक कर लिया हम लोगों ने, इसको निकालेंगे इसको निकालेंगे अगला, सर्फ, दीप सेनी जी कह रहे हैं कि जो है, हरदवार वालों के साथ इतना निय किया जा रहा है, कावड मेले के दौरान हरदवार से बच्चों के सेंटर नेनिताल उतरकासी अलमोडा डाल दिये गए है, कावड के दौरान कैसे जा पाएंगे, और जो है, कावड की प्रॉब्लम बता रहे हैं सर्फ, देखिए कावड की प्रॉलम तो इसलिए होगी, काव तक नॉर्मल ट्राफिक में रिस्रिक्शन नहीं है, और लड़कों को बाहर जागे एक्जाम देने में मेरे खाला कोई दिक्कत नहीं होनी चीए, और एक्जाम को पोस्पॉंट भी करना मेरे लिए संभव नहीं है, क्योंकि मेरे सारे चीज़ें पाइपलान में है, इवन प सब्धाय भी उठानी चीए, और जहां भी सेंटर है सारे चीज़ें दो, जो से एक्जाम सेंटर है, उनके बाहर जो अधारक चो 44 लागो होगी है, इस प्रकार के क्या प्रावधानी, वो तो देखे, जो भी जहां भी सेंटर होगा, उसके बाहर 100 मिटर के आगे किसी को नही जाती है, रूटीन का सिस्टमी है, उसको स्ट्रिकली इंस फोर्स करना हमारी जिमेदारी होगी, और हमको करना भी चीए है, सेरु जी कह रहे हैं कि कर्मसाला अनुदुशक का फाइनल रिजल कब तक आएगा सरु, कर्मसाला रिजल मैंने आपको बताया, मैंने कुछ सार्ट का विरिफिकेट का विरिफिकेशन के लिए भेजा है, जैसे वो निकलता है, वो तुरंदुशका रिजल निकाल देगा, सर, मौनुकुमार जी कह रहे हैं कि हारिदवार से उतरकासी कैसे जाओं, सर, मुझे पहसे कौन देगा, अब आप देखे, ये तो बहुत मुस्किल को देखे, जी एकजाम में आपको फ्री ट्रैवल का गवर्मेंट ने सुविधा दिया है, अगर आप रोड़े के बस पर तरकासी जाते हैं, आप से किराय नहीं लिया जाएगा, ये गवर्मेंट पहले पहले है, ये बात जो आप कह रहे हैं, अच्छली पिसली बार जब चात रोड़ेज ने, और है बिल्कुल सुविधा हैं, आप फ्री ट्रैवल करो रोड़ेज की गाड़ी में जाओ, फ्री ट्रैवल करो, वही बात आ रही सर, इस बस भी होनी चीए, स्टेंड पर दिये, कह रहे हैं बिरती कि जो है, बस को होनी चीए, तब ही तो जाई हैं, बिल् आपको कुछी जहां करनी पड़ेंगी, हमारी कोशिची होनी चीए, कि आप जहां सेंटर पर जाएं, वहां आपको दिक्कत दो हो पहुचने हैं, बस एक दिन पहले मूब करो ना, क्या दिक्कत है, सिर्फ कुछ और भी अभी अभरती हैं, उनके भी हम सवाल ले रहे हैं, ज साथ जो है, एक्जाम हो रहे हैं, तो दोस्तों, आज हमने काफी जो चात्र थे, उनके जो है, सवाल हमने लेने के कुछिस की, तो आप देखते रहे हैं, अरवजन डिस्टिनल, धन्यवाद,